यो फ्रेंद्स, वेल्काम तर आनदर वीडियो, फ्रेंद्स, आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ यहन। यह क्राकेट का बार में, जो मैंने लिए Amazon से तो फ्रेंद्स, ज्यादा देरी नहीं करते हुए, चलियो इस वीडियो को फटवा इस टार्ट करते। तो फ्रेंज मैं हुशायोन आप देख रहो मेरा जनली रिट सन तो चलिए देखते है फ्रेंज यह है वो बैग यहापर लिखा है Amazon.in और यह है मेरा बिलिंग एड्रेस यह है उस पैकेट की बैक साइड यह पर Amazon.in लिखा हुआ है और यहापर लिखा हुआ है QR कोड फ्रेंज चलिए फटा फट इस बैक को कट कर लेता है इस नाइफ की मदद से फ्रेंज चलिए इस बैक केट को सब्सक्राइब और यह है वो रैकेट का बैक जिसके अंदर है रैकेट ओ फ्रेंज एक बात है जो जब मैंने यह रैकेट का ओडर किया था तब यह बैक तो था ही नहीं वहाँ पर था कुछ और चलिए इसको कर लेता है ओपेंज तो फ्रेंज यहाँ पर इस बैक पे उपर है इसका MRP, Real MRP, Barcode, etc. तो और फ्रेंज यहाँ पर है यहाँनिक्स का लोगो चेंबर भी दिया हुआ है और फ्रेंज यहाँ अमारा रैकेट का साइड में रखते हुए यहाँ मेरा बिल यह मैंने लिया 1199 रुपाय में तो फ्रेंज मैंने इस बैक को मेरे को अच्छा नहीं लगा क्योंकि जो बैक उन्होंने दिखाया था वो था ही नहीं यह बैक है नाम के वास्ते इसमें कोई प्रोटेक्शन है नहीं मेरे हाथ से गिर जाया कोई भी कुछ हो जाए तो इस बैक कोई भी प्रोटेक्शन नहीं दे पाएगा मेरे प्रोड़क्ट को और फ्रेंज यह बैक क लिखा हुआ है तो फेद्ष को चलिए वाहर निकाल लेते हैं तो फृंज्द यह है वह रैकट आप देखी सकते हो यहां Here is YANIX की Logo और फ्रेंज मैं बात करूँ इस रैकेट का तो इस रैकेट का कलर मुझको बहुत ही अच्छा है यहाँ पर दब देखी सकते हो आईसोमेट्रिक शेप है इसका देख लीजिए आप इसका शेप है आईसोमेट्रिक इसका डैकेट का नाम है नैनोडे 6000 आई अग देखी सकते हो क्लियरली और यहाँ पर लिखा हुआ है यह लोगो और है यह हैंडल बार यहाँ पर बारकूट दिया हुआ है यहाँ पर प्राइज है इसका में और ओरीजिन चाइना यह टोटली अलुमीनियम फ्रेम का बनाएंग हुआ है इसका इसमें ग्राफाइड नहीं है और इस रेंज में आपको ग्राफाइड नहीं मिलेगा तो फ्रेम्ज यह टोटली अलुमीनियम फ्रेम का बना हुआ है फ्रेम्ज यहाँ पर आप देखी सकते हो संद्राइज लिखा हुआ है तो फ्रेम्ज इसका अंदर नीचे जो कोर्ट आप दीख रहे हो यह कोड़ को स्क्रैच करना पड़ता है और इसको स्क्रैच करतेकि अब देख सकते हो कि यह रियाल राकेट है या नहीं इस बात को थोड़ा सा गः से अब देख लीजिए यह आप आप देखे शक्ते हो के यह लोगो है और इसका नीचे है यॉनिक्स का ये वाला लोगो और यहापन नैनो डे लिखा हुआ है और इसका प्लास्टिक कोटिंग है तो फ्रेंज चलिए इस प्लास्टिंग कोटिंग को हटा देते हैं और इसका घ्रीप को धूरा सा चेक कर लेता है मैं फिर से इस नाइफ की मदद लूंगा इसको कट करने के लिए जले इसका फटा पट से कट कर लेता है इसको कंस अच्छा नहीं होता है तो फ्रेंज मैं इस घ्रीप को चेंज करोंगा और एक बात जो है इसको model के साथ मिलता है string string भी अच्छा नहीं होता है कुछ दीन के बाद ये तूब जाता है तो friends ये भी मैं change कर लूँगा ये यॉनिक्स का लगा लूँगा और ये भी मैं यॉनिक्स का लगा लूँगा फ्रेंज दो चीज मुझका अच्छा नहीं लगा एक है उस रैकेट का बैग जो बिना प्रोटेक्शन को मेरे को मिला वो सेम तू सेम नहीं मिला और एक चीज है उस रैकेट का जो बैग होकर मेरे पास आया है वो चीज चीज मेरे को अच्छा नहीं लगा क्योंकि वहाँ पर उसके उपर कोई प्रोटेक्शन नहीं है तो रास्ते में थोड़ाँ गीर जाए या कोई भी कुछ हो जाए तो ये रैकेट टोपली टूपने वाला था तो फ्रेंज फिलाल तो मेरे पास सही सलमत आ गया तो फिल भी इसका अंदर कोई बाबल रैप नहीं है कोई अच्छा प्रोटेक्शन वाली चीज नहीं है इस चीज मेरे को तो ये रैकेट अच्छा लग रहा है तो फ्रेंज आप इस रैकेट को इस्तमाल कर सकते हो और मेरे व वीडियो को अच्छा लगे तो जरूर लाइक करना, कमेंट करना, शियर करना मत भूलना, तो फ्रेंड्स, थैंक फर वाचिंग.